अस्सलाम वालेकुम। Cross Cultural Psychology में अब हम Family की गुफ्तगू करते हुए आगे चलते हैं। जो टाइप्स ऑफ फैमिलीज़ हैं जिनकी हम बात कर रहे थे वो एक्सटेंडेड है, न्यूक्लियर है, लीनियल है, कोलेट्रल है। तो Family टाइप्स जो हैं वो सोसाइटी से किस तरह रिलेटेड हैं? क्या कुछ सोसाइटीज़ में ख़ास तरह की Family टाइप्स होती हैं और बाकी कल्चर्स में कुछ और तरह की होती हैं? इसके ऊपर काफ़ी social psychology, cross cultural psychology में काफ़ी बातें हो, रिसर्च जो है वो होती रहती है। लेकिन हम सब जानते हैं कि हिस्टोरिकली Family सिस्टम में क्लोज टुगेदर रहा जाता था। क्यों? इसलिए कि उस वक़्त रिसोर्सेज और ऐसे हैं कि वो आपने शेयर करने हैं, आपने प्रोटेक्ट करना है, आपने ख़तरे का मुकाबला करना है, आपने ग्रुप की शक्ल में रहना है, आपने कबीले की शक्ल में रहना है। लेकिन लोगों की क्योंकि आबादी कम थी तो एक ख़ास ऑर्बिट के अंदर एक Family अपने रिसोर्सेज शेयर करी, उनका घर एक है, उनकी खेती बाड़ी की जगह एक है, उनके जानवर एक है, वो पानी एक ही जगह से भर के लाते हैं और घर में जो पानी आता है वो सबके इस्तेमाल के लिए होता है। ठीक है, तो ये एक Family टाइप थी। जैसे अर्बन एरियाज़ डेवलप हुए, सोसाइटी डेवलप हुई, इकॉनमी डेवलप हुई, प्रोफेशंस बढ़े और दुनिया फैलती से फैलती चली गई, तो फिर Family टाइप तो वही रही कि वो रिसोर्सेज की वजह से भी इकट्ठी होती हैं, रिश्ते की वजह से भी इकट्ठी होती हैं, ज़रूरत की वजह से भी इकट्ठी होती हैं, और क्योंकि शादी का सिलसिला बनाओ तो तब भी इकट्ठे हो जाते हैं और फिर मूव अवे कर जाते हैं न्यूक्लियर Family की शक्ल में। तो सोसाइटीज़ क्योंकि अपने कल्चर के हिसाब से मुख्तलिफ हुई, जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी है एंथ्रोपोलॉजी की, कि जब इंसान एक कपल की शक्ल में दुनिया में आए और बिल्कुल थोड़े से थे, तो फिर किस तरह उसमें से इतनी वैरायटी निकली। क्या वो मंगोलिया में चले गए, चाइना में चले गए तो उनकी आंखें और उनकी शक्लें फ़र्क हो गईं, सहरा में चले गए, जंगलों में चले गए तो उनके रंग, उनके बाल फ़र्क हो गए। ये बात आपको दुनिया के पहले इंसान से लेके आज तक जो है उसको समझने के लिए पूरी साइंस है, और साइंस उसको साइंटिफिकली समझने की कोशिश करती है कि रंग और नस्ल कैसे बने, उसकी उनकी अपनी एक थ्योरी है। लेकिन हम अगर क्रिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वो ये कि वो जो दो इंसान हैं उनकी एक Family थी, फिर उस Family में आगे जो है और इजाफ़ा हुआ और उससे इंसान फैलते चले गए। इकोलॉजी और सबसिस्टेंस, इकोलॉजी है वो रिलेशनशिप है ऑर्गेनिज्म, चाहे वो दरख्त है, चाहे वो एक जानवर है, चाहे वो एक इंसान है, उसका अपनी इर्द गिर्द की सराउंडिंग से कायम रखने के लिए, कायम रहने के लिए, ज़िंदगी कायम रखने के लिए, सर्वाइव करने के लिए जो ह्यूमन ग्रुप्स चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, इन्वायरमेंट में से लेके आते हैं, पानी है, आग जलाने की चीज़ है, खुराक है, वो सब जो है वो अपनी इन्वायरमेंट में से निकालते हैं। ये जो इकोलॉजिकल फीचर्स हैं आपकी इन्वायरमेंट का साथ जो आपका रिश्ता है वो डिटरमिन करता है कि आपको खाने को क्या मिलेगा, आप किस तरह से ज़िंदा रहेंगे, आप घर कैसे बनाएंगे। इससे भी Family टाइप्स डिसाइड होती हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी के हिसाब से होती हैं। पॉलिटिकल और लीगल सिस्टम जो है वो Family को रेगुलेट करने के लिए टाइप्स ऑफ फैमिलीज़ को जो है वो उस पर असरअंदाज होता है, उसको रेगुलेट करता है कि कौन Family है। मसलन जायदाद के हिसाब से आप Family का हक डिटरमिन करते हैं, बच्चे की विरासत के हिसाब से Family का हक डिटरमिन करते हैं, खुशी गमी के हिसाब से जो भी कानून है उसमें आप विरासत का हक तो डिटरमिन करते हैं। तो ये पॉलिटिकल और लीगल सिस्टम है। और जब बादशाहत होती थी तो जानशीनी के हिसाब से भी एक विरासत का पॉलिटिकल सिस्टम चलता था। खैर अभी भी चल रहा है, हमारे यहाँ सियासत विरासत ही है, लेकिन बहरहाल अपार्ट फ्रॉम that इसका मतलब है पॉलिटिकल सिस्टम चेंज होते भी हैं और कुछ एतबार से कुछ सोसाइटीज़ में नहीं चेंज होते। सोशल कम्युनिटीज़ के आपस में नाते और बॉन्ड होते हैं, ये ऑर्गेनाइज्ड होते हैं कि उनकी जो किन है और क्लैन है, जो कबीला है, जो रिश्तेदार हैं, जो बरादरी है, उनके साथ वो किस तरह से जुड़े हुए हैं। दीन जो है वो भी कुछ असूल देता है, मॉरल डेवलपमेंट के भी देता है कि खुदा की नज़र में क्या ठीक है और गलत है, आखिरत में आपको किस चीज़ की जज़ा और सज़ा मिलेगी, और वो फैमिलीज़ के हिसाब से कुछ असूल सेट कर देता है दीन भी, जो ऑब्लिगेशंस हैं, जो फ़राइज़ हैं, जो हकूक़ हैं, और उसको फॉलो किया जाता है। एजुकेशन से भी हम Family टाइप्स जो हैं वो एक सिमटती या बिखरती हैं, जो भी आप कह लें। एजुकेशन की तरफ एक्सेस होना जो है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैमिलीज़ को डिटरमिन करता है। Family टाइप्स में जो चेंज है वो भी कई दफ़ा एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज़ की वजह से आप न्यूक्लियर से जॉइंट या जॉइंट से न्यूक्लियर में चले जाते हैं। बच्चों की परवान चढ़ाने के लिए भी कई दफ़ा Family को न्यूक्लियर की बजाय जॉइंट Family रहना होता है। और ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमें Family टाइप्स की डिटर्मिनेशन में कुछ आगाही देती हैं।